Hello everyone, welcome to Abhipedia. My name is Abhishek Sharma और आज हम एक और वीडियो लेके आए हैं abhishek's Take की। इस वीडियो के तहत आज हम बात करेंगे National Panchayati Raj Day twenty twenty, जो कि चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है। और इस दिन जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने कल e-GramSwaraj और Swamitva Yojana दो नई स्कीम्स लॉन्च की हैं इंडिया के लिए। तो इन दोनों स्कीम्स के ऊपर भी हम नजर डालेंगे और जो National Panchayati Raj Day है इसके सेलिब्रेशन किस तरह से किए गए, क्या क्यों किए जाते हैं, कब शुरू हुआ, इन सब बातों के बारे में ध्यान देंगे। प्रीलिम्स और मेंस दोनों जगह पे टॉपिक की इंपॉर्टेंस हमारे लिए रहेगी, तो we will be discussing कौन से इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं जो आपको इसमें कवर करने चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। इसकी प्रेजेंटेशन इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल रहेगी, तो वहां से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, ओके। सो प्रीलिम्स के लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं National Panchayati Raj Day को लेके वो क्या है? तो पहला जो National Panchayati Raj Day celebrate किया गया था वो दो हज़ार दस में किया गया था और तब से लगातार इसको हर साल अप्रैल चौबीस को हम सेलिब्रेट करते आ रहे हैं। अब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कल इसके लिए दो नई स्कीम्स लॉन्च की हैं। पहली है e-GramSwaraj, जिसके लिए जिसका अंदर basically they will be monitoring the rural infrastructure works and it is an e governance platform for the overall Panchayati Raj institutions. We'll be looking into details of this particular scheme. दूसरी स्कीम जो है वो है Swamitva Yojana या स्वामित्व प्रोग्राम। तो इसके तहत जो है वो रूरल हाउसिंग या लैंड होल्डिंग्स की जो मैपिंग है उसको ठीक ढंग से किया जाएगा और उसमें advance technology, drones, geo tagging, geo mapping हर चीज यूज होगी। और स्वामित्व प्रोग्राम के तहत बेसिकली जितना भी रूरल एरियाज के अंदर प्रॉपर्टी है उसके प्रॉपर्टी राइट्स इंश्योर हम कर पाएंगे, ये कोर कंसर्न्स हैं। तो आइए इन दोनों स्कीम्स को एक एक करके थोड़ा ध्यान से देख लेते हैं कि इनके अंदर कवरेज क्या क्या है, कैसे पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को एम्पावर करेंगे और कैसे थर्ड टीयर ऑफ गवर्नेंस जो है उसमें हम थर्ड टीयर ऑफ फेडरलिज्म भी इंश्योर कर पाएंगे इंडिया के अंदर। तो मेंस के अंदर ये जो थर्ड टीयर ऑफ फेडरलिज्म वाली बात है इसको आपने आगे रख के चलना है। प्रीलिम्स के अंदर इन स्कीम्स के जो निटिग्रिटीज हैं उनको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। E-GramSwaraj. So e-GramSwaraj basically simplified work based accounting application for Panchayati Raj, that is e-GramSwaraj. इसके अलग अलग डायमेंशंस हैं, उन पे भी नजर मारेंगे। कुल मिला के ये e-GramSwaraj जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के तहत काम करेगा और मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के अंदर इसके रूरल लेवल पे जितने भी प्रोग्राम्स चल रहे हैं उनकी प्रॉपर फाइनेंशियल अकाउंटिंग इसमें की जाएगी।
इसके अंदर बेसिक सिक्स डायमेंशंस हैं, तो वो इस स्लाइड के थ्रू हम समझेंगे। पहला है फाइनेंस एंड अकाउंटिंग, दूसरा जियो टैगिंग ऑफ एसेट्स, तीसरा प्रोग्रेस रिपोर्ट्स, चौथा ग्राम पंचायत प्रोफाइलिंग, पांचवा एक्शन प्लान क्रिएशन और छठवां एक्टिविटी आउटपुट। तो छह एरियाज में e-GramSwaraj जो है वो काम करेगा और ओवरऑल ई गवर्नेंस को पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के अंदर प्रमोट किया जाएगा। अभी जो ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म्स हैं वो ज्यादातर सेंटर या स्टेट लेवल तक लिमिटेड थे, अब इसको थर्ड टीयर ऑफ गवर्नेंस तक भी लेके जाया जा रहा है। अगली स्लाइड पे चलते हैं। तो e-GramSwaraj के अंदर अब जो एरियाज ऑफ फाइनेंशियल प्रोग्रेस है उसको किस तरह से दिखाएंगे, ये मैंने पोर्टल से ही एक स्नैपशॉट लिया हुआ है। तो P F M S integration reports हैं, ऑल इंडिया रिपोर्ट्स हैं जिसमें state wise summary, state wise expenditure report, month wise voucher summary report. So basically जो भी खर्चे एक पंचायती राज के तौर पे किए जाएंगे उन सारे खर्चों का जो ब्यौरा है वो यहाँ रहेगा और उनकी ऑनलाइन पेमेंट्स करने का ज्यादा से ज्यादा गवर्नमेंट जो है प्रोत्साहित कर रही है, तो उनको भी यहाँ पे इंटीग्रेट किया जाएगा। अब ये e-GramSwaraj था। अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, स्वामित्व स्कीम। अब स्वामित्व स्कीम के अंदर बेसिक कंसर्न क्या है? इंडिया में साठ प्रतिशत के आसपास जो हमारी आबादी है वो अभी भी गांव में रहती है, लेकिन जो प्रॉपर्टी राइट्स हैं वो ठीक से डिलिनेटेड नहीं है रूरल इंडिया के अंदर, specially with respect to household properties. अब अंग्रेजों के जमाने से ही अगर आप देखें तो जमींदारी, महलवाड़ी, रियोतवाड़ी, इस तरह के लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स चलते आ रहे हैं इंडिया के अंदर। लेकिन इन लैंड रेवेन्यू सिस्टम्स के अंदर चलते हुए भी जो डिलिनेशन ऑफ प्रॉपर्टी है या जो प्रॉपर्टी राइट्स के अंदर जो टाइटल्स हैं उसमें हमेशा एक ट्रबल रहा है। अब इंडिया के अंदर डिजिटाइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स के लिए और मॉडर्नाइजेशन ऑफ लैंड रिकॉर्ड्स के लिए दो हज़ार आठ में एक प्रोग्राम चलाया गया था ताकि जो टाइटल्स हैं वो लीगल टाइटल्स बनाए जा सकें और ना कि सिर्फ एक प्रिजम्पटिव टाइटल के तौर पर रह जाए। पर ये जो मुहिम है अभी तक कंप्लीट नहीं हुई, बहुत सारे स्टेट्स में ये अभी भी पीछे रह रही है। अब स्वामित्व स्कीम के तहत कोशिश ये है कि हम सारे के सारे जो इनहेबिटेड रूरल एरियाज हैं उसमें ड्रोन्स और टेक्नोलॉजी यूज करके सारे के सारे प्रॉपर्टीज को मैप किया जाए, उनके प्रॉपर्टी कार्ड्स बने, जो भी उनके ओनर हैं उनको वो प्रॉपर्टी राइट्स इंश्योर की जाएं। और बेसिक कंसर्न ये है कि इससे आप planning, revenue collection and clarity of property rights, ये तीनों चीजें इंश्योर कर पाएंगे। This will basically help all the rural population to access the financial institutions whenever they want, such as you know through the mechanisms like loan against property, और they can basically utilize this property at a financial level. ठीक, और जो प्रॉपर्टी रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं, अब जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, Punjab and Haryana high court जो है उसमें साठ सत्तर परसेंट केसेस तो प्रॉपर्टी रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं, और इन प्रॉपर्टी रिलेटेड डिस्प्यूट्स में दस से पंद्रह साल लग जाते हैं इनको रिजॉल्व होते होते। तो इस वजह से प्रॉपर्टी जो है वो ठीक से यूटिलाइज नहीं हो पाती। पहले ही हमारे जो फार्मर्स हैं वो मार्जिनलाइज्ड कैटेगरी में ज्यादा हैं। पूरे इंडिया के अंदर आपको याद होगा कि करीब साठ परसेंट के आसपास मार्जिनलाइज्ड फार्मर्स हैं, और ओवरऑल अगर हम स्मॉल और मार्जिनल दोनों कैटेगरीज क्लब कर लेते हैं तो अस्सी परसेंट से भी ये आंकड़ा ऊपर निकल जाता है। अब पहले ही मार्जिनलाइज्ड हैं और ऊपर से प्रॉपर्टी राइट्स में क्लैरिटी ना होने की वजह से वो उसको ठीक से यूज भी ना कर पाए, तो ये तो बहुत मुश्किल एक स्थिति बन जाती है उनके लिए। इस वजह से स्वामित्व स्कीम जो है वो बिल्कुल एक सटीक स्कीम है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। I hope आपको ये मेंस वाला एंगल इसमें समझ आ गया होगा। ठीक, अब स्वामित्व स्कीम को आपको मेंस के लिए ज्यादा ध्यान से पढ़ के जाना है, because इसकी implication financial, revenue and Panchayati Raj तीनों लेवल पे आती है। पर्सनल लेवल पे भी इसकी इम्प्लीकेशन है फॉर the rural farmer, और गवर्नमेंट का जो ओवरऑल एजेंडा है जिसमें वो डबलिंग फार्मर इनकम लेके आना चाहती थी, जिसके लिए ऑलरेडी गवर्नमेंट बहुत सारा काम कर चुकी है, उसमें भी ये हेल्प करेगा। So this is where you have to remember it. Okay, so this is me Abhishek Sharma signing off. अगर आपको कोई भी डाउट है इस पर्टिकुलर स्कीम को लेके या प्री या मेंस के क्वेश्चंस इस पे कैसे आएंगे उसको कुछ डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप मुझे Abhishek at the rate Abhimanyu dot com पे मेल कर सकते हैं। कोई आपका खुद का टॉपिक है जो आप डिस्कस करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि मैं उसको टेकअप करूं अपने वीडियोस के लिए, तो you can email them to me. All the best for your examination. Stay home, stay safe. Thank you.